क्लासिकल सिंगर्स तदा लाइट सिंगर्स को वोईस ट्रेनिंग देते हुए मैंने अक्सर ये मैसूस किया कि अधिक्तर लोगों को रियास का सही तरिका नहीं मालू या वे उन्हें फोलो नहीं करते इस वीडियो के द्वारा मैं वोईस वाम अप एक्सरसाइज की आविशक्ता तदा इंपोर्टन्स के बारे में बताने जा रहा हूँ आपने देखा होगा कि स्पोर्स पर्सन्स खेलनेक से पहले फिसिकल एक्सरसाइज करते हैं वे अपने बोडी के मसद्स को फ्लक्सिबल बनाने के लिए ये प्रक्रिया फोलो करते हैं Singers के लिए भी voice related muscles को flexible बनाने के लिए warm up exercise बेहत जरूरी होते हैं। कुछ लोग अलंकार और बंदिश गाकर या light music गाकर रियास तक ही सीमित रहते हैं। परंतु professional singers voice quality को maintain रहते हैं। warm up exercise आवश्य करते हैं। रात में लेंबी नींद के बाद उड़ने पर muscles में stiffness रहती हैं। specially voice तदा respiratory system में कफ रहने से गाना कुछ स्वरों तक ही सीमित रहता है। ऐसी स्थिदी में force लगाकर गाने पर different problems create होती हैं। और ये धीरे-धीरे voice disorder के लिए भी कारण बन सकते हैं। सुबह उड़ने के बाद सबसे पहले कफ निकालना हैं। जिसके लिए 2-3 glass गरम पानी और steam inhalation भी लेना जरूरी हैं। Breathing exercise के साथ vocal mechanism से related कुछ physical exercises भी करने से vocal muscles गाने के लिए तयार हो जाता हैं। इसके बाद vocal chords की stretching के लिए मध्य सब्तक के सा को 10-15 minutes तक अलग-अलग vowels में sustaining की रियास करना जरूरी हैं। फिर धीरे-धीरे एक-एक स्वर मंद्र तदा मध्य सब्तक में बढ़ाते हुए stretching करना हैं। स्वर्ण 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 स्वर सानी नीसा सरे रेसा सानी धा धनीसा सरेगा गरेसा सानी धाप पधनीसा सरेगा मा गरेसा पधनीसरे गरेसा करने से आपका गला हर प्रगार के गायन के लिए तैयार होगा। मंद्र सब तक में घरज का रियास करने से आवास की पावर एवं रेंज बढ़ती है कम से कम 25 मिनिट्स वाम अप एक्सरसाइज करने के बाद डिफरेंट अलंगार गाकर वोकल प्राक्टिस जारी रेखनी चाहिए Quality voice production एक technical aspect है जिसके लिए proper guidance से सीखना उजित होगा धन्यवाद जिसके लिए करने से सीखना उजित होगा जिसके लिए करने से सीखना उजित होगा